नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक ऐसा पीस लेकर के आया हूं जो कि वर्क जो है हमारा ऊपर तक होता है। तो वर्क जब हमारा ऊपर तक होता है तो इसमें हम कंफ्यूज हो जाते हैं किस तरीके का यहाँ पे डिजाइन बनाएं। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही सुंदर सा एक प्यारा सा डिजाइन लेकर के आया हूं जो कि हम वी नेक में तैयार करेंगे। और आप देख रहे होंगे यहाँ पे कितना प्यारा सा वर्क है, लेकिन क्या होता है कि जब तक हम इसकी नेकलाइन अच्छी सी नहीं बनाएंगे तो आपका 2000 4000 सूट वाला भी इतनी ग्रेस नहीं देता, जो कि एक सिर्फ नेक के द्वारा ही यहाँ पे दी जाती है। तो यहाँ पे डिजाइन के लिए मैंने यहाँ पे ये देखिए ये लेस ली हुई है, इससे हम लेस से तैयार करेंगे वी नेक का एक बहुत ही सुंदर डिजाइन, जिसमें हम एंकर के धागे का काम भी करेंगे और बहुत ही प्यारा सा आपको डिजाइन बना करके दिखाने वाले हैं। तो आइए चलते हैं, सबसे पहले नेक की कटिंग करेंगे और फिर सीखेंगे इस डिजाइन को बनाने का तरीका। तो फ्रेंड्स, जैसे मैंने आपको बताया है हम यहाँ पे वी नेक बनाने वाले हैं। तो वी नेक बनाने के लिए हमने यहाँ पे ये पेपर पेस्टिंग ली हुई है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे ध्यान दें कितना आपने यहाँ पे ब्रॉड लेंथ रखना है। तो जो हम तैयार लेंथ रखेंगे वो रखेंगे हम यहाँ पे छः इंच, लेकिन हमें थोड़ा ये ब्रॉड कटिंग करना होगा क्योंकि हमने देनी है डिजाइनिंग। तो हम साढ़े आठ इंच तक यहाँ पे कटिंग करेंगे ब्रॉड लेंथ की। तो साढ़े आठ के हिसाब से हमने यहाँ पे इस पेपर पेस्टिंग को इस तरीके से डबल कर लेना है और यहाँ पे हम सवा चार इंच पे निशान लगाएंगे। ये हमारा सवा चार इंच पे यहाँ पे निशान हो जाता है। अब हमने डीप लेंथ देखनी है यहाँ पे कितने इंच तक रखनी है, तो इस तरीके से देखेंगे तो 12 से साढ़े बारह इंच हमारी यहाँ पे डीप लेंथ रहने वाली है। तो यहाँ से भी हम इस तरीके से इंची टेप को रखेंगे और 12 से साढ़े बारह इंच पे यहाँ पे निशान लगा लेंगे। ये हमारा 12 इंच पे निशान लग गया है। अब हमें यहाँ पे सिंपल ये सीधा इस तरीके से वी नेक का एक निशान लगा लेना है। तो यहाँ पे हम वी नेक का ये निशान लगा लेंगे और इसके बाद दूसरा निशान यहाँ पे आधा से पौना इंच का मार्जिन रखते हुए इस तरीके से लगाएंगे। नीचे भी हम इस तरीके से यहाँ पे निशान लगा लेते हैं। इसके बाद हमें इन्हीं निशानों के ऊपर यहाँ पे कटिंग करनी है। ये हमारी कटिंग हो चुकी है और उसके बाद हम यहाँ पे बाहर की साइड भी कटिंग कर लेंगे। तो सिंपल जो वी नेक है ये हमारा यहाँ पे कटिंग हो चुका है। अभी ये हमारा थोड़ा ब्रॉड है, बाद में जब हम इसको तैयार करेंगे तो ये बिल्कुल ठीक आ जाएगा क्योंकि हमें यहाँ पे डिजाइनिंग डालनी है। तो फ्रेंड्स, जो हमने ये नेक कटिंग किया है इसको हम कपड़े के ऊपर चिपका लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पे इस तरीके से नेक लाइन जो है पेस्ट कर ली है। अब हमें यहाँ पे ये फ्रंट में करनी है तैयार। तो जैसे सिंपल गला तैयार किया जाता है वैसे ही इस गले को मैं यहाँ पे रेडी करूंगा।
तो ये देखिए सिंपल वी नेक जो है हमने यहाँ पे रेडी कर लिया है। अब ये हमारे पास जो बारीक सी लेस है इसको हम यहाँ पे रखेंगे और अटैच करेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पे लेस लगा ली है। अब ये सीधी साइड हमारी कुछ इस तरीके से यहाँ पे नजर आएगी। ये देखिए कितनी प्यारी सी यहाँ पे लेस लगी है। सेम इसी तरीके से हम दूसरी साइड में भी लगा लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों हमने यहाँ पे इस तरीके से ये लेस जो है दोनों साइड में अटैच कर ली है। इसके बाद हम यहाँ पे एक पट्टी लेंगे, इस तरीके की ये पट्टी होगी हमारी, और ये हमने ली है ढाई इंच चौड़ाई वाली, टू एंड हाफ, और हमने यहाँ पे सुई में तीन धागे डाल लिए हैं। तो आप यहाँ पे तीन धागे देख रहे होंगे, देखिए इस तरीके से एक हमारा ऊपर यहाँ पे रहेगा, दो हमारे यहाँ पे रहेंगे, एक हमने बोबिन में डाल लिया है और एक हमने यहाँ पे डाल लिया है, और इन तीनों धागों को हमने यहाँ पे सेट कर लिया है। तो मैंने यहाँ पे एक सिलाई लगा के देखी है कि सेट है या लूज टाइट तो नहीं है। तो आप भी देख लें कि कई बार क्या होता है कि धागा लूज टाइट रह जाता है, लेकिन ये ठीक है। अगर लूज टाइट हो तो उसको सेट कर लें जैसे नॉर्मल धागे किए जाते हैं। और यहाँ पे तीन सिलाई का हम यहाँ पे एंकर के धागे का काम करेंगे। तो ये देखिए आप देख रहे होंगे यहाँ पे कितना प्यारा सा काम हुआ है। इस तरीके से आप पूरी फिनिशिंग के साथ में यहाँ पे ऐसे काम करेंगे। गैप आप कम ज़्यादा रख सकते हो सिलाई का। मैं यहाँ पे एक पैर से एक पॉइंट ज़्यादा रखूँगा। तो धीरे धीरे आप इस तरीके से पूरी पट्टी के ऊपर यहाँ पे एंकर के धागे का काम कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने चार पांच यहाँ पे सिलाई लगा ली है। अब ये हमारी टोटल जो पट्टी है इसकी जितनी भी लेंथ होती है तो इस पे हम एंकर के धागे का काम कंप्लीट करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों हमने यहाँ पे एंकर के धागे का जो काम है ये अपना कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद हमें यहाँ पे लगानी है ये लेस। तो लेस हमें अंडरग्राउंड रखनी है, मैं आपको बता देता हूँ। तो उसके लिए हमें एक साइड में यहाँ पे इस तरीके से लेस को रखते हुए ये इस तरीके से यहाँ पे सिलाई लगाएंगे।
तो एक साइड में जैसे हमने यहाँ पे लेस लगाई है, अब हम यहाँ पे दूसरा कपड़ा ऐसे रखेंगे और कपड़ा रखने के बाद इसी सिलाई के ऊपर फिर से सिलाई लगाएंगे। तो ये देखिए हमारी जो लेस है ये अंडरग्राउंड यहाँ पे कुछ इस तरीके से आ जाएगी ऐसे। अब आप इसको अच्छे से सेट कर लें, इस तरीके से सेट करके यहाँ पे सिलाई लगा लें। तो ये देखिए दोस्तों, हमने टोटल यहाँ पे 28 इंच की पट्टी ये तैयार कर ली है। इस तरीके से आएगी ये, एक साइड में लेस लगी हुई है और एक साइड ये यहाँ पे हमारी प्लेन रहेगी। अब हमने इसके दो पार्ट कर लेने हैं, यहाँ पे इस तरीके से रखेंगे और इसके दो भाग कर लेंगे। अब हमें एक भाग एक साइड में जोड़ना है इस तरीके से रखते हुए ऐसे, और दूसरा भाग हमें दूसरी साइड में जोड़ना है इस तरीके से रखते हुए। तो यहाँ पे आपका नेक भी बिल्कुल ओके आ जाएगा, ब्रॉड लेंथ भी बिल्कुल ओके आ जाएगी, क्योंकि जो हमें नेक रखना है वो रखना है आठ इंच तैयार। तो यहाँ पे ये आएगा हमारा तकरीबन नौ इंच, जिसमें से हमारा मार्जिन भी आएगा। तो आठ से, और वी नेक हमेशा आधा इंच हमें बड़ा ही चाहिए होता है। तो दोनों साइड से जब यहाँ पे ये इस तरीके से आएगा तो ये बिल्कुल सेट हो जाएगा। तो अब एक एक करके मैं यहाँ पे दोनों साइड ये पट्टी लगा लेता हूँ, फिर मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ फाइनल लुक।
तो ये देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पे नेकलाइन जो है वो रेडी कर ली है और आप देख ही रहे होंगे यहाँ पे कितना प्यारा सा डिजाइन बन करके तैयार हुआ है। सिंपल की सिंपल सी लेस के द्वारा और एंकर के द्वारा हमने यहाँ पे काम करके आपको दिखाया है। और पूरा पीस आप देखोगे कितना हैवी डिजाइन यहाँ पे बना हुआ है। तो उसी के अकॉर्डिंग हमने यहाँ पे ये वी नेक तैयार किया है। तो फ्रेंड्स, आप भी इस तरीके से बहुत ही सुंदर से डिजाइन बना सकते हो और इस तरीके की और डिजाइनिंग आप सीखना चाहते हो, देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की अपडेट मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।